नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Technology with Vivek, जहां मैं मोबाइल और कंप्यूटर Technology से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आता रहता हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। आइए दोस्तों, आज का जो वीडियो लेकर आए हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है दोस्तों। वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट आप सभी लोगों ने चलाया होगा और इसकी खासियत क्या होती है आप सभी जानते हैं। लेकिन इसमें जो एक और ऑप्शन आता है, आप कैसे इनको Password Protected कर सकते हैं। किसी भी इम्पोर्टेंट वर्ड डॉक्यूमेंट फाइल में, Ppt में, एक्सेल में आप पासवर्ड लगा सकते हैं बिना किसी ऑनलाइन टूल को यूज़ किए। तो ये कैसे करते हैं दोस्तों, मान लीजिए हमारे पास कोई Word की फ़ाइल है, आप इसमें डेटा लिख चुके हैं। इसके बाद अब आप इसको सेव करना चाहते हैं तो आप जाएंगे सेव एज के ऑप्शन पर। यहाँ पर दोस्तों ये जो पूरी विंडो खुलती है, इसको आज तक जितने ध्यान से देखा जाना चाहिए हम देखते नहीं हैं। यहाँ दे दी होती है लोकेशन, कहाँ सेव करना चाहते हैं, यहाँ टाइप दिया होता है किस टाइप में आप सेव करना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ एक और ऑप्शन दिया होता है टूल्स का, ये आप देख रहे हैं। टूल्स पर आप जाएंगे और यहाँ हमें जाना है जनरल ऑप्शंस पे। जैसे ही आप जनरल ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे, ये हमने क्लिक कर दिया है, देखिए लिखा आ रहा है फाइल को एनक्रिप्ट करने के लिए आप पासवर्ड दीजिए। तो मैं यहाँ पर पासवर्ड दे देता हूँ और मॉडिफाई करने के लिए भी अगर आप पासवर्ड देना चाहते हैं तो ये हम मॉडिफाई करने के लिए पासवर्ड दे रहे हैं और मैंने यहाँ से इसको ओके कर दिया है। और दोस्तों री एंटर करना पड़ेगा पासवर्ड को जो है, अगर आप कहीं भूल जाते हैं या कुछ, तो मैं ये पासवर्ड यहाँ पर दे रहा हूँ और मैंने यहाँ से इसको ओके कर दिया है। मॉडिफाई करने के लिए भी अगर आप देना चाहते हैं तो भी हम दे देते हैं। ये दोनों उसके बैकअप के तौर पे काम करेंगे। और ये अब हमने डेटा को सेव कर दिया है दोस्तों, ये देखिए यहाँ नीचे सेव हो रहा है। अब जब नेक्स्ट टाइम मैं इस फाइल को ओपन करूँगा, मैं यहाँ से इसको बंद कर देता हूँ और अब जब ये फाइल ओपन होगी दोस्तों तो देखिए ये आपसे पासवर्ड मांगेगी। यहाँ हम ये देखिए ये हमारी फ़ाइल है और ये देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है पहले आप पासवर्ड डालें, पासवर्ड डालने के बाद ही ये फाइल ओपन होगी। तो आप ऐसी कोई इंपॉर्टेंट फाइल्स को अगर किसी को भेजना चाहते हैं, अपने ऑफिस में कोई काम कर रहे हैं जो सिक्योर होना चाहिए, किसी को ना पता चले, कोई उस पर क्लिक करके देखे, तो पासवर्ड प्रोटेक्टेड हो। अब हम इसमें वही पासवर्ड देंगे दोस्तों जो हमने दिया था। अगर हम गलत देंगे तो ये यहाँ तुरंत आपको मैसेज दे देगा कि ये आपका पासवर्ड ठीक नहीं है। नेक्स्ट टाइम जो है आपको जब आप ओपन करेंगे तो आप सही पासवर्ड दें। आप नेक्स्ट टाइम यहाँ जाएंगे और यहाँ आप ये जैसे ही सही पासवर्ड देकर ओके करेंगे तो आपकी फ़ाइल जो है ओपन हो जाएगी। मॉडिफाई करने के लिए भी अगर आप यहाँ पर अगर आपने पहले दिया होता तो आप यहाँ मॉडिफाई करने के लिए भी देंगे। और इस तरीके से जो है दोस्तों आपकी ये जो फाइल है Password Protected थी, अब ये Password Protected नहीं रहेगी। और दोस्तों ये ऑप्शन तीनों में आता है, आप जो है अभी मैंने जो ऑप्शन बताया आपको वर्ड में बताया, अगर आप एक्सेल में देखेंगे, सेव एज पर जाएंगे, कोई डेटा को सेव करेंगे, सेम ऑप्शन आएगा, टूल्स पर जाएंगे, जनरल ऑप्शंस पे जाएंगे और जनरल ऑप्शंस पे जाने के बाद जो है आपको देखिए यहीं पर मिल जाएगा कि आप इसको ओपन करने के लिए, मॉडिफाई करने के लिए पासवर्ड लगा सकते हैं। ये ऑप्शन आपको सभी जगह काम आने वाला है ऑफिसेज़ की फ़ाइल में। तो दोस्तों आ, ये वीडियो कैसा लगा, इस वीडियो के बारे में बताइए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों को बताइए। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.